फाइनली क्लैशोग लैंड्स में वापस से आ चुका है जाइंट गॉंटलेट ट्रेडर शॉप के अंदर हमें देखने को मिल रहा है 1500 जैम्स में जिनोंने भी तक इसको बाई नहीं किया है तो इसे आप लोग यहां पर सिंपली बाई कर सकते हो जैम्स के साथ पर काफी लोग ऐसे हैं जिनके पास अभी जैम्स की कम है और जिनके पास हैं भी जैम्स तो यहां पर स्पेंड नहीं करना चाहरे वेलकिस आज के इस वीडियो में आपको बताने वालों में कुछ ऐसे तरीके जिससे आप लोग 0 जैम्स होने के बाद भी जाइंट गॉंटलेट को बहुत जल्दी अनलॉक कर सकते हो तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना कोई भी इंपॉर्टन चीज़ आप मिस ना कर कैसे मैं आपको explain करता हूँ ? लास्ट वाले टियर में होती है एपनी book and 100 gems ! आपको 100 gems लेना है और एक book को आपको 50 gems में convert करके लेना है तो 150 gems आपके लास्ट वाले टियर से ​ इसके बाद आपका tier 5 से आप एक और rune लोगे तो आपका 200 gems हो गया इसके बाद यहाँ पर wall ring होती है, shovel obstacle होता है तो इनको मिला के आपका almost 300 gems तक सब कुछ मिला के gems पहुँच जाता है 350 तक भी पहुँच जाता है कभी कभी और अगर 7 tier है तो यह 400 तक भी number जा सकता है training potion को sell करने पर आपको मिलते है 10 gems इसका मतलब आप लोग यहाँ पर 10 clan wall league medals से 10 gems बना रहे हो तो जैसे मेरे पास यहाँ पर 1600 medals है, 1700 almost तो मैं इनको 1700 gems में convert कर सकता हूँ इस तरीके से यह तरीका उनके लिए best है जिनका base already max है और वो लोग अभी next town पर जाने का plan नहीं करने है या फिर आपके पास already maxed down hall है 16 वाला तो यह farming करने का gems का best तरीका है बागी guys अज़र free to play player काफी सारे तरीके हैं gems इखटा करने के लिए लेकिन सबसे easy और सबसे बड़ा shortcut जो है वो आप gems को buy कर सकते हो obviously तो अगर आप लोग इन pack को buy कर सकते हो ना तो आपको किसी tips and tricks जरुद पड़ेगी यह आपको यही से सारे gems मिल जाएंगे लेकिन अगर आप लोग गेम में पैसे spend नहीं करते हो तब भी आप इन packs को gold pass को सारे चीज़ों को buy करना चाहते हो without spending your own money तो इस चीज़ में आपको help करेंगे आज के हमारे वीडियो के sponsors इस वीडियो इस पॉंसरड भाई विंजो जहां पर आप लोग डेली यहां पर earning कर सकते हो वो भी कुछ इस तरीके के simple games खेल के link आपको यहां पर description में मिल जाएगी यहां से download करने पर आपको यहां पर up to 550 रूपीस तक bonus मिलेगा और उनी bonus and tickets को use करके आप लोग यह सारे games खेल सकते हो earning करने के लिए और अफकोस सारे games के साथ में एक free play का भी option है तो आप इन्हें fun के लिए भी खेल सकते हो जो लोग यहां पर सिफ games खेलना चाहते हैं fun के लिए यहां पर ऐसे over 100 games है जिने आप एक यह app से खेल सकते हो और best part यह भाई कि अगर किसी को यह app बश ट्राय करना है न तो यहां पर description के link से download करने पर आपको bonus के पैसे मिलते हैं उसी को use करके आप लोग यहां पर अपनी earning start कर सकते हो और earning करने के बाद redeem करना तो बहुत ही simple है एक click में आप लोग अपने पैसो को redeem भी कर सकते हो तो bonus सा शुरुआत करो भाई link description में go and download winzone now और guess अब मैं आपको एक ऐसा shortcut बताने वाला हूँ जिससे आप लोग 0 gems के साथ giant gonad ले सकते हो यह specially beginners के लिए होने वाला है बहुत useful तरीका आपको simply न जिस भी टाउनल पर आपको यहां पर एक बार बस चैंपियन लिग रीज कर देना and सब कुछ मिला कि आप almost 3000 तक gems से खटा कर सकते हो builder base में आप trophy pushing करके almost 1000 extra gems से खटा कर सकते हो तो यह सबसे easy तरीका है अगर आपने अभी तक champion league reach नहीं किया है तो यह कर लेना तो आपको तुरंत भाई सब मिल जाएंगे around 3000 gems जिसको आप राहाम से spend करके giant gauntlet को ले सकते हो and well कि इस अगली team आपे रही कि आप लोगों के लिए जोई events गेम में आते हैं इनको कभी miss मत करो जैसे मैं खुद miss करना हूँ क्योंकि यह मेरा main account नहीं है तो यहाँ पर मैं अभी तक event नहीं किया पर आप लोगों को किसी account में gems की जलो होता है तो यहाँ पर new gems की जो mining है वो start नहीं होगी तो एक तरह से आप miss out कर रहे हो gems में मुझे पता है काफी लोग यहाँ बिल्डर बेस डेली नहीं खोलते हैं और कि second चीज जो काफी लोग यहाँ पर ignore करते हैं वो है आप अपना यह वाला clock tower यह literally यहाँ पर आपके base को 30 minutes के इसको 365 से multiply कर दो बहुती बड़ा number निकल के आएगा हजारों में आपको gems मिल सकते हैं gem mind से सिर्फ and guess आपके जितने भी account उनमें सबसे जादा gems जिस वाल account में है उसका number क्या है बाई comments बनाओ देखते हैं बाई किसके पास कितने gems हैं मेरे पास इस वाल account में देखो 3400 को gems हैं वो भी इसलिए because मैंने यहापे कुछ hero skins वगरा लेने में अपने gems को डा दिया वरना यहापे मेरे पास और भी gems होते हैं मैं regret कर रहा हूँ कि मैं hero skin ना लियोती तो better रहता तो मेरे को तो रखता है hero skin लेने के बाद regret होती है मुझे तो होती है पता नहीं क्यों and guess आप मेरे builder base मैं देख सकते हो काफी सारे currently यहापे obstacles है जिनको मैं remove करके gems निकाल सकता हूँ चलिए एक चीज़ देखते है मेरे पास currently 3412 gems है इन सारे obstacles को remove करने के बाद हमारे पास कितने gems होंगे इस चीज़ को देखते है चलिए तो इन सारे obstacles को remove करने के बाद almost 100 gems मिल चुके है मुझे लगता है यहाप अपने root वाले जो obstacles है इन से gems थोड़े से कम मिलते हैं compared to अपने दूसरे obstacles और वेलगे इस मैंने एक चीज़ यहाप यह पढ़ी थी कि अगर आपके base में obstacles बहुत सारे होगे तो एक limit के बाद है वो spawn हो आपके बास बहुत सारे red medals है तो इसको भी आप use कर सकते हो gems इखटा करने के लिए बागी जिन लोगों ने आपके काफी सारे gems इखटा की है आप लोग भी अपना experience शेयर कर सकते हैं आपके साब से सबसे important tip क्या है या फिर कोई भी ऐस चीज़ जो इस वीडियो में शायद इ सकते हो जहां पर मैंने cover की है कुछ ऐसे amazing way जिससे आपको इतने easy तरीके से gems मिल सकते हैं